हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना। अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली केवल एक स्टॉक के बारे में जिसके बारे में पूरा बाजार चर्चा कर रहा है, डॉक्टर रेड्डीज। टाटा मोटर के बाद अगर इंडेक्स में कोई बहुत बड़ी गिरावट किसी इंडिविजुअल स्टॉक में हम लोग को देखने को मिल रही है तो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं डॉक्टर रेड्डीज में ही हम लोग को अभी देखने को मिल रही है। आज के दिन की बात करें, हम कह सकते हैं कि लगभग ये 10% से भी ज़्यादा गिरा है एंड क्लोजिंग भी अगर आप देखोगे 10% से ज़्यादा ही हमें लोगों को यहाँ पे देखने को मिली है। सो रीज़न बहुत ही जेन्युइन होगा कि इतनी बड़ी गिरावट कोई अनसर्टेनिटी की बात यहाँ पे नहीं होगी। मतलब रीज़न के बारे में अगर मैं बात करूँ एंड रीज़न बहुत ही सिंपल है, 27 जुलाई आज ही के दिन डॉक्टर रेड्डीज के नंबर थे एंड लगभग यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं ग्यारह बजे कर बीस मिनट या फिर साढ़े ग्यारह बजे के आसपास हम लोग को कंपनी के क्वार्टर वन के नंबर्स देखने को मिले। अगर क्वार्टर वन के नंबर्स अगर आप पढ़ोगे तो आप इजीली इंटरप्रेट कर पाओगे कि यहाँ पे गिरावट क्यों हो चुकी है। पर हम लोगों को यहाँ पे एग्जैक्टली देखना है कि क्या प्रॉब्लम हुई है। ये बात तो बहुत ही क्लियर है कि रिजल्ट के चलते ही एक्सपेक्टेशन नहीं रहेंगे, मतलब फुलफिल नहीं किए होंगे या फिर एक्सपेक्टेशन से भी बहुत खराब नंबर रहेंगे, वही हम लोग को यहाँ पे देखना है। खास करके अगर मैं बात करूँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए डॉक्टर रेड्डीज की अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों को पता है दो टाइप के नंबर होते हैं, एक स्टैंड अलोन रहता है एंड अगर नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कंसोलिडेटेड। सो स्टैंड अलोन मतलब हम कह सकते हैं इंडिया का बिजनेस आप चाहो तो बोल सकते हैं डोमेस्टिक लेवल का बिजनेस, एंड कंसोलिडेटेड मतलब बाकी का पूरे दुनिया में जितना भी डॉक्टर रेड्डीज का कारोबार है, जितने भी उनकी कंपनी से सब्सिडरीज देखने को मिलते हैं, उन सबको जोड़ के जो नंबर्स देखने को मिलते हैं, खास करके उनका यूएस का बिजनेस। यस, अमेरिका में भी आप लोगों को डॉक्टर रेड्डीज देखने को मिल जाती है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे स्लाइड करके देख सकते हो, डॉक्टर रेड्डीज का ADR भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। STOCK MARKETCLASSES इस चैनल के ऊपर जो वीडियो मैंने एक पोस्ट किया था वहाँ पे भी मैंने आपको बताया था कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि इंडियन कंपनीज है जो कि विदेश में हम लोग को अमेरिकन बाजार में भी लिस्टेड होते हुए देखने को मिले। तो आप देख सकते हैं ये आज के दिन तो आप लोगों को नॉर्मली देखने को मिलेगा। आज जब ये ओपन हो जाएगा तब आप लोग देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे भी 9-10% की गिरावट आप लोग प्रेडिक्ट करके चल सकते हो। तो बहुत ही आसान है ये चीज़। मेन बताने का मकसद क्या है कि यहाँ पे अमेरिकन बाजार का जो बिजनेस है, मतलब जो कंसोलिडेटेड नंबर है वो बहुत ही खराब आ चुके हैं। स्टैंड अलोन की अगर हम लोग बात करें ओके ओके परफॉर्मेंस है, ठीक है, डाउन है बट ओके ओके है, बट जो कंसोलिडेटेड है वो बहुत ही खराब देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, राइट। जैसे कि अगर मैं बात करूँ टाटा मोटर के नंबर आप लोगों ने देख लिए, टाटा मोटर में भी सेम चीज़ है, but Tata motor already commentary दे चुका था, पहले ही बोल चुके थे कि हमारे नंबर्स खराब ही आने वाले, चिप के शॉर्टेजेस है एंड प्लस छः महीने का रिजल्ट खराब आने वाले, क्वार्टर वन भी एंड क्वार्टर टू भी, सो एक्सपेक्टेड था वो, तो इतना ज़्यादा डैमेज देखने को मिला नहीं। बट डॉक्टर रेड्डीज की अगर हम लोग बात करें सो अनएक्सपेक्टेड था कि कंसोलिडेटेड नंबर इतने खराब आएंगे। सो अभी हम लोगों को वही चीज़ देखनी है कि कंसोलिडेटेड नंबर एक्चुअल में कैसे आए हैं। सो आप देख सकते हैं रिजल्ट के बाद ही यहाँ पे टाइम फ्रेम भी मैंने आपको दिखाया, उसके बाद हम लोग को और भी तेज़ी से गिरावट देखने को मिली। खास करके ये जो पीरियड है, यस 20 मिनट में ही हम लोग को लगभग साढ़े चार परसेंट STOCK CRASH होते हुए देखने को मिला। फटाफट यहाँ पे रेड कैंडल्स बनते हुए देखने को मिली, बहुत ही ज़बरदस्त माल हम लोग को बेचते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो एक रीज़न मिल गया, हम लोग ऐसा यहाँ पे कह सकते हैं। सो नंबर के ओर अभी हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं। जो इंट्रोडक्शन आप लोगों को चाहिए था, मतलब डायरेक्टली अगर मैं नंबर शुरू कर दूंगा तो वो मज़ा नहीं आएगा, पहले आप लोगों को एक ओवरव्यू अभी यहाँ पे मिल चुका है। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं डॉक्टर रेड्डीज के नंबर के ऊपर। जैसे मैंने कहा पहले हम लोग स्टैंड अलोन को कवर करेंगे, इसको थोड़ा फास्ट वे में कवर करेंगे क्योंकि रीज़न इसके बदौलत गिरावट का बहुत ही कम है, ज़्यादा रीज़न आपको कंसोलिडेटेड नंबर में देखने को मिलने वाला है। So stand alone Indian business आप चाहो तो ऐसे भी बोल सकते हो। सो सबसे पहले सिक्स थ्री सिक्स सीक्वेंस बिल्कुल बराबर है, quarter one then quarter four and then अगर quarter one year on year basis. So total income की बात करें आप देख सकते हैं thirty six thousand, thirty four thousand and thirty eight thousand, right. चलो यहाँ पे अदर इनकम का एडजस्टमेंट बहुत बड़ा है। अगर आप चाहो तो सिर्फ नॉर्मल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन देखोगे तो thirty four, thirty three and thirty two, मतलब कंपनी का बिजनेस की अगर मैं बात करूँ, इनकम की मैं बात करूँ other than other income, so इस वक्त की अगर हम लोग बात करें डोमेस्टिक बिजनेस, डोमेस्टिक मतलब इंडिया का बिजनेस बात करें तो अच्छा ही यहाँ पे देखने को मिल रहा है इनकम के हिसाब से। तो इनकम मतलब रिजल्ट नहीं होता, हमें खर्चा भी कंट्रोल करना पड़ता है। दस रुपया कमा के दस रुपया उड़ा दोगे तो फिर बचा क्या, कुछ भी नहीं। सो अगर हम लोग क्या है यहाँ पे रेवेन्यू तो बहुत ही शानदार है डोमेस्टिक बिजनेस की बात करें। चलो खर्चा देख लेते हैं, total expenses thirty thousand seven hundred, twenty nine seven hundred, twenty five two hundred. So यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं खर्चा भी यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिला है। सो इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करोगे तो आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स मिलेगा, तो वो कितना है लगभग साढ़े पाँच हज़ार, पिछले क्वार्टर में था लगभग साढ़े चार हज़ार, चलो अच्छी बात है। और एक साल पहले था लगभग साढ़े तेरह हज़ार। सो साढ़े तेरह हज़ार से हम लोग को यहाँ पे ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। बट जैसे मैंने कहा यहाँ पे अदर इनकम का भी बहुत बड़ा एडजस्टमेंट है। अगर हम लोग लगभग छः हज़ार भी इसमें से निकाल देते हैं, तेरह हज़ार में से अगर हम लोग छः हज़ार भी निकाल देते हैं तो कितना रहता है, अगर आप लोग नॉर्मली भी देखोगे तो सीक्वेंस उसी रेंज में आप लोगों को देखने को मिलेगा, पाँच से छः हज़ार में से, राइट। सो डोमेस्टिक लेवल का बिजनेस में ज़्यादा कोई यहाँ पे हम लोग को डैमेज देखने को नहीं मिल रहा है। डैमेज है, मैं इग्नोर नहीं कर रहा हूँ, बट यहाँ पे कंपैरेटिवली कम है। दस परसेंट से ज़्यादा स्टॉक गिरने के लिए अगर मैं बात करूँ इस टाइप के रिजल्ट कोई जिम्मेदार नहीं होते। हाँ, कंसोलिडेटेड नंबर्स हम लोग जरूर देखेंगे, उसी के ऊपर यहाँ पे आना है। सो उसके बाद टैक्स सब कुछ पे करने के बाद जो फाइनल प्रॉफिट रहेगा वो आप देख सकते हो स्टैंड अलोन का four one three four, three one one five and nine five zero two. So इसी चीज़ को अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे ईपीएस में भी देख सकते हो, बट ईपीएस में भी अदर इनकम बहुत बड़ा पैमाने के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। So twenty four, eighteen and fifty seven. So ये नंबर्स हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ये जो एक था ये एक स्टैंड अलोन था। अभी आ जाते हैं एक्चुअल कंसोलिडेटेड नंबर्स की ओर, थोड़ा सा अभी हम लोग इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे। यस फ्रेंड्स, अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं कंसोलिडेटेड नंबर। कंसोलिडेटेड जैसे मैंने कहा कि इंडिया का बिजनेस प्लस इंडिया के बाहर का जितने भी है सब कुछ सब्सिडरीज ऐड करते हुए जो नंबर आता है वो नंबर। एंड यहाँ पे आप लोग अगर आप देखोगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन एंड सब कुछ फटाफट ही जाएंगे। टोटल इनकम फिफ्टी थाउजेंड फाइव Forty eight five hundred and forty five thousand अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे अच्छा ही खासा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें खर्चे की, टोटल एक्सपेंसेस अगर आप देखोगे 45, 40 एंड 36। सो एक्सपेंसेस हम लोग को बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल रहे हैं। एंड फाइनली अगर आप लोग देखोगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स 5300, 7900 पिछले क्वार्टर का था, वहाँ से अच्छी गिरावट देखने को मिल रहा है। And year on year basis भी देखोगे 8900, सो वो भी हम लोग को डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। डेफिनेटली यहाँ पे भी वो एडजस्टमेंट इंक्लूड है, बट ओवरऑल परफॉर्मेंस देखोगे तो कंसोलिडेटेड बहुत ही नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड फाइनली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सब कुछ टैक्स बिक्स देने के बाद जो फाइनल फिगर हम लोगों को वैसे भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है वो आप देख सकते हो 3800, 5500 और लगभग 6000। सो हम कह सकते हैं क्वार्टरली भी डाउन है एंड ईयरली भी अच्छा खासा गिरावट है। एंड खास करके ये कंपनी फार्मा सेक्टर से जुड़ी हुई है, सो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं फार्मा का बिजनेस से तो एक्सपेक्टेशन ज़रूर रखे जाएंगे। मान लेते हैं हम लोग दूसरा कोई सेगमेंट वाला स्टॉक हो जाता तो मान लेते हैं एक बार कि, कि कोविड के चलते खराब परफॉर्मेंस है, बट फार्मा सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनीज को एज सच कोई दिक्कतें तो होनी नहीं चाहिए। बट स्टिल अगर हम लोग ओवरऑल बेसिस के ऊपर भी बात करें तो ये दिक्कत हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है। एंड सेम चीज़ अगर आप देखोगे ईपीएस में भी हम लोग को साफ साफ झलकते हुए देखने को मिल रहे है एक अच्छा खासा गिरावट यहाँ पे क्वार्टरली भी है एंड ईयरली भी हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ये कुछ रीजन है जिसके चलते हम लोग कह सकते हैं कि डॉक्टर रेड्डीज में हम लोग को अच्छी खासी गिरावट यहाँ पे देखने को मिली है। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, यहाँ पे जो अ, अगर मैं बात करूँ मेन रीज़न, मेन यहाँ पे रिजल्ट के चलती है, बट सबसे मेन रीज़न है कंसोलिडेटेड नंबर्स, खास करके इनके जो मार्जिन्स, यस कंसोलिडेटेड के जो मार्जिन्स है वो एक्सपेक्टेशन थे लगभग कितना 25% के आसपास, यस एंड एक्चुअल में जो अभी आए ना, एक्चुअल में देखा गया तो 15 से भी कम आए हैं, 15 तो मैं लिख रहा हूँ कम, 15 से भी कम आए हैं। सो ये कंसोलिडेटेड के वजह से हम कह सकते हैं। अभी डोमेस्टिक लेवल की बात करें तो ठीक है 23% के आसपास, 23, 23 एंड हाफ एंड 21% देखने को मिल रहा है, वो चल जाएगा। बट कंसोलिडेटेड नंबर ने सबसे ज़्यादा डैमेज यहाँ पे दिखाया है। मतलब हम कह सकते हैं यूएस मार्केट से जो उम्मीद थी उसके ऊपर मतलब पूरा पानी फिर गया। आप लोग चाहो तो ऐसा भी यहाँ पे कह सकते हो। मतलब यूएस मार्केट्स के बदौलत ही हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि वहाँ पे उनका बिजनेस अच्छा यहाँ पे नहीं चल रहा है, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो अभी सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सी होने वाली पता है? मैनेजमेंट की कमेंट्री। यस, कभी भी स्टॉक अगर इतना ज़बरदस्त गिरता है, कभी चीज़ें होती है, सो मैनेजमेंट को सवाल का जवाब तो देना पड़ेगा, लोगों के पैसे रहते हैं एंड वो सवाल का जवाब क्या देंगे वो देखने, मतलब उनके ऊपर बहुत ज़्यादा अभी फोकस यहाँ पे रहने वाला है कि यहाँ पे यूएस मार्केट को लेके वो क्या चीज़ों को यहाँ पे बताने वाले, एज सच कोई दिक्कतें होने वाली है कि नहीं, इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें अभी डिपेंड यहाँ पे रहने वाली है। सो अगर हम लोग बात करें डॉक्टर रेड्डीज के गिरावट के सबसे मेन कारण तो रिजल्ट ही है, बट रिजल्ट में कौन सा वाला कंसोलिडेटेड, जहाँ पे एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा थी, यूएस का जो उसका बिजनेस है वो अच्छा होगा ये एक्सपेक्टेशन थे, बट इतना खास नहीं परफॉर्मेंस दिया है। उसका रिफ्लेक्शन आप लोगों को आज ADR में भी देखने को मिल जाएगा, अमेरिकन बाजार में भी देख लेना डॉक्टर रेड्डीज कैसे परफॉर्मेंस यहाँ पे देने वाला है। सो ये कुछ रीजंस के कारण हम लोग को यहाँ पे ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। देन कुछ और भी छोटे मोटे रीज़न, जैसे मैंने कहा था कि मेन रीज़न ये है एंड बाकी छोटे रीजंस है कि कुछ छोटे मोटे केसेस भी थे डॉक्टर रेड्डीज़ के ऊपर, उससे रिलेटेड भी प्रॉपरली जिक्र यहाँ पे किया गया नहीं है, ये ऐसे कुछ छोटे मोटे रीजंस चलते रहते हैं। सो मेन रीज़न 10% गिरावट के कारण यही था कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखे गए थे यूएस मार्केट से कि वह मतलब कंसोलिडेटेड नंबर से वो फुलफिल नहीं हुए, बट डोमेस्टिक लेवल के मार्केट ने कंपैरेटिवली ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया हुआ है। सो दोस्तों यहाँ पे मेन चीज़ तो हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर ली है, राइट। एंड डॉक्टर रेड्डीज़ से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ कुछ फॉर्मेलिटीज़ आज के दिन 27 जुलाई कैसा रहा परफॉर्मेंस, यहाँ पे लगभग 25% के आसपास डिलीवरीज यहाँ पे उठाई गई है। सो यहाँ पे सबसे पहला सवाल यही आता है कि यहाँ पे आगे हम लोगों ने क्या करना चाहिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल उन लोगों के लिए रहेगा जिन्होंने अभी अभी निवेश किया। अभी अभी मतलब, अ, आप लोगों ने देखा होगा वीडियो कौन सा वाला, Stock Market Classes, यस ये वाला जो चैनल है इसके ऊपर जो मैंने इसी सैटरडे वीडियो बनाया था, कौन सा वाला पता है, इन्वेस्टमेंट से related golden rule and number 1 तो आप लोगों ने देखा होगा पॉइंट कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका बेस्ट एग्जांपल यही डॉक्टर रेड्डीज़ में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। मतलब हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं डॉक्टर रेड्डीज़ में 10% की गिरावट है, राइट। एंड यहाँ पे जो शॉर्ट टर्म निवेशक है, यस उनके लिए बुरी खबर है। एक दिन में जिन्होंने अगर हम लोग बात करें उनके लिए 10% की गिरावट, 5 दिन की बात करें तो आप देख सकते हो उनके लिए भी 10% की गिरावट, एक महीने वालों के लिए भी लगभग सेम 10% की गिरावट, 6 महीने वाले जिन्होंने होल्ड किया है उनके लिए चलो जितना पैसा था उतना चला गया, मैक्सिमम लोग निकल जाते हैं, उनके लिए उतना तो टाइम बच गया। एक साल वाले देखोगे तो आज भी दोस्तों लगभग 19% से ज़्यादा, लगभग 20% के प्रॉफिट में है। मतलब बताने का मेन वजह क्या है कि जो सैटरडे के दिन जो वीडियो मैंने आपको बताया था कि इन्वेस्टमेंट का, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का सबसे बड़ा फायदा यही होता है कि इवन दो स्टॉक ऐसा नोज डाइव भी हो जाए, ऐसे सडनली गिर भी जाए, तो उन इन्वेस्टर के पास अच्छा टाइम रहता है निकलने के लिए, अगर निकलना है तो। तो ये बताने की सबसे मेन वजह थी, उसका बेस्ट एग्जांपल अभी हम लोग को आज देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करें एक साल भी कोई लंबी अवधि का टाइम नहीं होता है, बट जस्ट जेन्युइनली आपको बता रहा हूँ, 5 साल वाले अगर आप देखोगे तो ये देखिए आज भी वो 65% के होल्ड प्रॉफिट में यहाँ पे बैठे हुए हैं। मतलब आज उनके पास आराम से यहाँ पे टाइम है कि वो अपने होल्डिंग तक मतलब अभी टाइम ले सकते हैं यहाँ पे कि आगे यहाँ पे क्या चलने वाला है एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन यहाँ पे ले सकते हैं। सो इससे हम लोगों को ये बहुत बड़ी लर्निंग मिलती है दोस्तों कि लॉन्ग टर्म के लिए क्यों यहाँ पे होल्ड करना चाहिए। चलो ये तो बात की बात हो गई, अभी हम लोग बात करेंगे शॉर्ट टर्म वालों ने क्या करना चाहिए जिन्होंने अभी अभी निवेश किया होगा 6 महीने में ही। सो यहाँ पे सडनली ये गिरावट यहाँ पे आ चुकी है। सो दोस्तों डॉक्टर रेड्डीज़ कोई खराब स्टॉक तो बिल्कुल भी नहीं है, देखा जाए तो अच्छा ही परफॉर्मेंस देने वाला स्टॉक है। हाँ एक बात तो जरूर है कि ये कंपैरेटिवली स्लो चलता है, यस कंपैरेटिवली स्लो चलेगा, ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। सो अभी मैनेजमेंट की कमेंट्री क्या है उसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा चीज़ें डिपेंड करती है। देखा जाए तो कंपनी कोई ख़राब नहीं है, कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, ये एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा थी। एंड आप देख सकते हो जैसे एच डी एफ सी बैंक के नंबर खराब आ गए, पूरा बैंक निफ्टी हम लोग को टूटते हुए देखने को मिला, सेम रिफ्लेक्शन हम लोग को डॉक्टर रेड्डीज़ की वजह से बाकी भी जितने भी जो कंपनीज थे यहाँ पे, अ, फार्मा से रिलेटेड, उनमें भी हम लोग को प्रेशर आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं यहाँ पे जो गिरावट है एक्सपेक्टेशन के मुताबिक नंबर नहीं है, उसी के कारण हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो जिन लोगों ने अभी अभी निवेश यहाँ पे किया हुआ है उनका फोकस अभी मैनेजमेंट के कमेंट्री के ऊपर यहाँ पे होना चाहिए कि मैनेजमेंट यहाँ पे खास करके अमेरिकन बाजार से रिलेटेड यहाँ पे जो उनका कारोबार है, क्योंकि वहाँ से बहुत ज़बरदस्त रेवेन्यू जनरेट होता है, तो उसके बारे में उनकी कमेंट्री क्या है उसके ऊपर ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है। बट अगर देखा जाए तो डॉक्टर रेड्डीज़ कोई ख़राब स्टॉक नहीं है। अगर आप लोगों को ये लग रहा है कि ये डूब जाएगा करके, बहुत बड़ी कंपनी है यहाँ पे, तो आप चाहो तो यहाँ पे मैनेजमेंट के कमेंट्री तक यहाँ पे इंतजार कर सकते हो। एंड जिन्होंने यहाँ पे बहुत पहले समय से यहाँ पे बाय किया था वो उनका खुद का डिसीजन ले सकते हैं, एज सच उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, इतना तो ज़रूर है कि उनका प्रॉफिट यहाँ पे ज़रूर डैमेज हो जाता है, बट वो नुकसान में नहीं रहते हैं। सो सैटरडे के दिन का जो वीडियो था उसका भी रिवीजन हम लोग को यहाँ पे प्रैक्टिकली होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो आई आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।